कि दोस्तों वेल्कम टो मैं चैनल आज हम इसी टाइप का नाई टी किस तरह बनाते करके दिखाता हूं इसमें इसको कूरती स्टाइल में बनाया हुआ है इसमें ऐसा गाट रखा हुआ है बस वही है इसके दोनों कपड़ा थीन-3 मीटर का है इसमें हम मिक्सर मैच बनाना है दो नईटी का ही कपड़ा ये अभी इसके उपर एक कटिंग किस्तरह करते करके मैं बताता हूं अभी ते देखो यह डबल फोल्ड करके ऐसे रखा हुआ है अभी इसमें शॉल्डर हम 14 इंच का रखता है इसलिए 7 इंच का मार्किंग इसके बाद यह 8 इंच का मार्किंग और रहा है 8 इंच हुई 7 इंच दर मार्किंग इया अभी इसका चेस्ट विट हम बनाता है 40 और पावनें एक इंच का सिलाई ए 36 इंच का बनाता है वेस्ट लाइन सब जगह पावनें एक इंच का सी में रखता हुआ है यह प्लाइन बनाता है हम 42 इंच का साड़े जस प्लस पावनें एक इंच इसमें मार्किंग कर लेता है अभी यह तोड़ा चोटा मार्किंग करके हम इदर आम होल बनाना आई है यह फ्रीज साइस है इसलिए ज़्यादा इसमें साइस नहीं देखता है चेस साइस देखता है लिए अभी कोई मेशरमेंन हम उपर भी बना देता है अभी इदर से हम इसका स्लेव काट के निकालना है अभी साढ़े तीन इच का मार्किंग इदर से करता है जो स्लेव का स्लॉपिंग जो आता है इसको एक स्ट्राइट लाइन में बना देता है अभी यह जो आम होड़ हम नाप के लेता है यह कितना है करके वो इससे ही मेशरमेंन हम यह जो साढ़े तीन इच का मार्किंग किया उदर से यह जो लाइन में टच होता है उदर मार्किंग कर लेता है अब यह सारे मार्किंग को हम जोड़ देता हूँ पहले कई अब रुप कर रखे हम हिप लैएन इसी तरह बना देता है इसका हिप के उदर से जादा यह जादा बढ़ा जाते है सीदा क्योंकि यह ताड़ा लूस मिलना चाहिए बना चाहिए घर के इसी करते हैं ज्यादा हीप ये ज्दर ज्यादा इसलिये रखता है क्योंकि यह रेडिमेड बनाता है किसी का लैन की वह साइज ज्यादा च्रॉप्लम आजाए गाई। इसलिए हिप साइज कभी भी हमको चोटा कर सकता है अभी हम इदर से स्लीव का लाइन बना देता है ठीक है इसी तरह इदर ही स्लीव बना देता है हमें स्लीव ज्यादा लेंबा भी मिल जाएगा इसमें अब इदर से 8 इंज का मार्किंग रखके हम से इदा लाइन बना देता है इसका स्लीव का अभी हमारा स्लीव भी बन गया बोडी भी बन गया अभी हमें कट करके इसको अलग कर देता है सब अभी हमें बना देता है कि देखा इसका नीचे तक इसी तरह हम गाट लेता है ये कपड़े का पूरे लेंपा यह हम निकाल देता है इसमें कुछ काटता नहीं है कि अभी हमारे कर्टिंग पूरा हो गया कि अभी हमें इसका नेक बनाना है नेक हम सावा तीन इंच का चे उड़ाई रखा हूँ है इसमें और नीचे तक साड़े चे इंच का अभी इसमें वो पैटर्न बनाता है जैसे हमने पहले देखा था वो एकदम सिंबल है जो नीचे से चे उड़ा कम और ओपर पहुंचते चे उड़ा ज्यादा हो जाता है इसका दोनों सैट से काटके सिर्फ जो नेक है उसको अलग कर देने का इससे पूरा काटके अलग कर देने का यह हमारे नेक रेडियो होगे अब इसमें जो मिक्सवाला कपड़ा है उसमें ब्लैक में यह चिपका देता है यह देखो यह चिपकाए हुआ है अभी इसी नेक में हम जो पहले करता था वो यह काम करता है फेविकोल इसमें फेविकोल लगाके हम इसका किनारा चिपका देता है आराम से इसका किनारा चिपका देने का यह वो लोगों के लिए जो नाया सिलाइच सीखता है वो लोग उनको यह इसी काम दिखा रहा है यह दो ट्राइक कर लेना अभी एकदम यह सही हो गया अभी हम इसमें चड़ा जाते है इसमें फ्रेंट पीस में एक दम बीच में रखे एक सिलाई तर तक एक सिलाई कर देने का क्योंकि यह हिलना नहीं चाहिए करके अभी इसका यह जो किनारा से पूरा राउंड सिलाई मारने का कर दो को कर दो हो खूरा तर यह हुआ झाट कर दो कि दिएक कर दिहा नहीं तर प्रवस्यां कर दो को कर दो गया है भी इसका पूरा प्रवस्या प्रवस्याश काटके हम इसको दूसरे तरफ मोड़ देना है सब जगा इसी तरह काटके देने का जरूर ध्यान में रखना जो दागा हमने सिलाई किया है वो नहीं कटना चाहिए अब इसको मोड़ देता है दूसरे तरफ अब देखो इसको इसी तरह मोड़ देना है पुरा हमारा सुन्दर नक बना हुए अभी अभी इसमें एक बात देखना यह अभी एकदम मोड़ हुए यह देखो यह जो साइड हम मोड़ता है तब इसी तरह तोड़ा यह अंदर वाला जगह हमें मिल जाता है इसको उसी तरह रखके इसलाई करेगा तो हमें एक पाइपिंग की तरह वो दिखाई देगा जो जिसको नहीं चाहिए तो वो सीधा कर सकते है नहीं तो हम इसमें क्या करते है उसको उसी तरह रखते है तो जोई कि यह दोनों अलग अलग कलर है इसलिए वो पाइपिंग की तरह रहेगा वो अच्छा दिखाई देता है यह हमें टेंशन फ्री एक पाइपिंग मिल जाता है जिब भी नक ऐसा दूसरे कडर कर रखते है तो इसी तरह पाइपिंग की तरह उस सेड में सिलाई कर देने का तब यह एक पाइपिंग हमें फ्री में मिल जाता है विद्व को यह कितना अच्छा लगता है पतला पाइपिंग अभी हम इस साइड में दूसरा पाइपिंग लगाएगा तेको यह ही पाइपिंग लगाते हम रेडिमेट जो मिलता है उसको इसी तरह फूल राउंड सिलाई कर देना है इसके जो कौनर वगेरा आता है जो कौनर आता है तो उतर एक बार काट के देना उसको अच्छी तरह मोडने के लिए कि अब यह कौनर आएगा तो एक बार काट के देना बढ़े गा उसको अब अधर यह बहुत इसी काम है आप लोग जरूर ट्राइ करना चुकि नाजिती बनाना बहुत इसी काम है उसमें हमें इतना पक्का साइस का भी जरूरत नहीं तोड़ा आगे बीच रहेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन फिनिशिंग कभी भी तोड़ा अच्छा दे देना है क्योंकि नेको गहरा जो रखता है हम अच्छा डिसेन में रख देने का बितको हमारा फ्रैं इसको पॉकेट बना देता है अभी उसके उपर यह ब्लैक वाला पीस रखके हम एक पैटन बना के पैटन वाला पॉकेट बना देता है सिम्बल यह देको यह ब्लैक पीस रखता है इसमें इसको इसी तरह रखके सिलाई करके दूसरी तरफ मोड देना है कि अभी हमें वो फॉकर्ट भी मिक्सन में चाहे जाएगा एक कुर्थी टाइप का जो नईती बनाता है उसमें पॉकर्ट जुरूर रखना आज कल तो सभी लोग मॉबिल फॉन वगएरा यूज करता है तो और रखने के लिए जगा मिल जाता है कि इसी तरह चारों साइड में मोड के इसको रखके सिलाई करना है यह जो नकले ने उदर से सीधा 15 इंज में मार्किंग रख देने का एक वो मार्किंग में हम इसको रखके सिलाई कर देता है देखो वो मिडल साइड में मार्किंग किया है उसका साइड में रखके इसी तरह रखके सिधा सिलाई कर देना यह हमारा पोकट भी लग गया हुआ है अभी समझो हमारा यह जो नाइटी का खाम 75% हो गया अभी इसमें बैक पिस लगाना है अभी देखो इदर वो जो गाठ आता है वो हमें रखना है देखो यह किस तरह रखता है देखो इसी तरह मोड के सिधा सिलाई कर देखो इस दागा हमें रेडिमेड मिल जाता है अभी काम हो गया फ्रेंड हमारा काम पूरा हो गया अभी इसमें बैक पीस हम नेक वगरा लगा के इसको जोड़ देता है नेक में इसी तरह पीस लगा के सिलाई कर देना अब लोग यह सब नॉर्मल जो होता है वही दिख करता है दिखाने के जरूत नहीं है जो लोगों को सब सिलाई पता है लेकिन जो नाया लोग है नाया देखता है वो लोगों के लिए दिखाता ही अब इसको मोड के से लाई कर देना आपका लेबल वगेरा है तो लेबल भी इदर बीच में टक देने का अब इसका शॉल्डर में अलगी इस साब से जोड देता है यह सीधा एक दूसरे के ऊपर रखके जोड देता है जो नॉर्मल हर किसी को जोड सकता है इसको डबल सिल्या है करके फिनिश कर देना दोनों सैड में यह बहुत इसकी काम दिखा रहा है नाइटी में हर तरह सिल्याही हो जाता है कोई प्रॉब्लम नहीं होता है चुए distill तो इसको हम उपर से एक बीचिवाई मारता है तो अनों शॉल्डर में ऐसा ओपर से भी सिलाई मार देता है क्योंकि इसका जोड नहीं दिखना चाहिए करके विज़े का शॉल्डर जॉइंट भी इसका पूरा हो गया अभी हम इसमें स्लीव लगाता है स्लीव लगाके इसका साइड पूरा सिलाई करके हम काम फिनिश कर देना इसमें यह सब आप लोगों को आता है दूसरे वीडियो में भी दिखाया हुआ है इसलिए इसी तरह सिलाई करके पूरा फिनिश कर देना आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है आप लोग जरूर यह वीडियो देखके ट्राई कर लेना किसी को भी डाउट रहेगा तो इसमें कमेंट कर देना मैं आप लोगों को रिप्ले कर देना है जरूर अब हमारा यही बी स्लीव लगा हुआ है अब इसको दूसरा स्लीव भी लगा के इसको फिनिश कर देता है मैं तक यह फिनिश कर दिया पूरा एकदम फिनिश हो गया हुआ है आप लोगो यह मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करके शेयर कर देजिए जो लोग अभी तक मेरा चैनल सब्स्राइब नहीं किया भूले मिद सब्स्राइब कर दीजिए तैंक यू फॉर वाचिंग